मैं हिमांसू और आप देख रहे हैं टार्गेट विथ हिमांसू 69,000 स्रिचक भरती से संबंदित एक और important information है आप सभी जानते हैं कि उत्तर कुंजी मामला डिविजन बेंच से final हो गया था उसके बाद सुप्रिम कोर्ट में अब एर्थियों ने याचिका डाली थी लेकिन सुप्रिम कोर्ट से रहत नहीं मिली याचिका खारिच करते हुए वापस डबल बेंच बेज़े जाने की सलाह दी गई है और अब याचिका करता ने फिर से डबल बेंच में आंसर की मुद्धे पर याचिका दाखिल कर दी है और यह लिस्टेड भी हो गया है बहुत इंपोर्टेंट है यह जानना और इस पर ध्यान के अंद्रित करना क्योंकि यही एक मैटर है इस पर सिंगल बेंच के दारा इस् साइट पर दिखा भी रहा है आप इसको देख सकते हैं ठीक है को टमबर एक में 27 27 को यह केस लगा हुआ है और चुकि यह पहली बार भी लगा है तो यहाँ पर स्टेट को नोटिस दिया जाएगा जवाब दाकिल करने के लिए सरकार को एक हपते का समय फिर से मिलेगा और सं उठताय करेगी लेकिन वही पुरानी बेंच जो इसके पहले कटाप मामली पर निड़ा दिया था और उसके बाद उत्तरकुंजी मामली पर भी निड़ा दिया था वापस मानी जैसवाल जी और करोणे सिंग पवार जी की बेंच में यह मामला लगा हुआ था 23 जुलाइ को फाइल किया गया है और अब यह लिस्टेड है जिसको आप देख सकते हैं तो जो भी अभ्यर्ति हैं वो इस मुद्दे पर भी ध्यान अपना केंद्रित करें क्योंकि अगर डबल बेंच के आदेश पर इस्टे लगेगा तो सिंगल बेंच का आदेश बहाल हो जाएगा फिल नए होंगी वो आपको डिलिवर कर दी जाएंगी वाकी एक योगेस यादो वर्सेज यूनियन आफ इंडिया 2013 का केस है उसमें भी परिछा के बाद क्वालिफाइंग मार्क बेस्ट कंडिडेट को सेलेट करने के लिए लगा जा सकता है ये भी बहुत महत पूरा अडर है इ अगलिवाद